नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। अपने आप को Aam Admi Party का नेता कहने वाले और arvind kejriwal, जो कि कभी कहा करते थे कि Punjab के लोगों की अपनी पहली कलम से लोगों की बिजली को माफ करेंगे, आज वही arvind kejriwal की Aam Admi Party सरकार की तरफ से एक बड़ा फैसला Punjab पे लिया गया है कि अपने मंत्रियों के लिए और विधायकों के लिए लग्जरी गाड़ी लेगी Punjab सरकार। आपको बता दें कि Punjab सरकार की तरफ से ये फैसला किया गया है जिसमें 18 करोड़ रुपए की कीमत लगेगी, 18 करोड़ रुपए का खर्चा होगा, जिसमें कैबिनेट मंत्रियों के लिए Punjab सरकार लग्जरियां गाड़ी ले रही है जिनकी कीमत 45 से 50 लाख है, फॉर्च्यूनर गाड़ियां ले रही है। और तो वहीं दूसरी तरफ विधायकों के लिए इनोवा क्रिस्टा गाड़ी ली जा रही है जिसकी कीमत 25 से 30 लाख रुपए है। Aam Admi Party वही पार्टी है जो लगातार अपने आप को गरीब और सबसे जमीन से जुड़ी हुई पार्टी दिखाने का प्रयास करती है और एक के बाद एक मॉडल को लेकर बात की जाती है कि हम Punjab और दिल्ली, कभी दिल्ली को लंदन बना देंगे तो कभी Punjab का भी हम पूरा नक्शा बदल देंगे। और आज जो वादे पर Aam Admi Party के संयोजक Aam Admi Party किए गए थे, चुनाव से पहले किए गए थे और कहा गया था कि हम Punjab के लोगों की बिजली जो है उसे पहली कलम से माफ करेंगे। Punjab में लोगों की बिजली तो माफ नहीं हुई है, पर Punjab सरकार अपने नेताओं के लिए, मंत्रियों के लिए वीआईपी फीलिंग देने के लिए महज काम कर रही है। इसीलिए यही बड़ा कारण है कि आज Punjab सरकार ने जो प्रस्ताव पास किया है जिसमें कहा जा रहा है कि नेताओं के लिए यानी कि कैबिनेट मिनिस्टरों के लिए और विधायकों के लिए लग्जरी गाड़ी दी जाएंगी उनके आने जाने के लिए। आपको बता दें कि जहां एक तरफ इस फैसले को लेकर लगातार सोशल मीडिया पर चर्चा हो रही है, तो तमाम लोग हैं जो इसका लगातार विरोध कर रहे हैं और ये कह रहे हैं कि Aam Admi Party ने Punjab में सरकार बनाने से पहले वादे क्या किए थे और आज Aam Admi Party यानी कि जो arvind kejriwal और अभी कुछ दिन पहले एक इंटरव्यू के दौरान ये कह रहे थे कि हम जो पैसा केंद्र सरकार से लेने गए थे वो जनता का पैसा है। एक तरफ तो केंद्र सरकार से ज्यादा पैसा arvind kejriwal लेते हैं प्रदेश के कार्यक्रमों के लिए, प्रदेश में उन्नति करने के लिए, और वहीं किस तरीके से सरकार के उस जनता के पैसे को इस्तेमाल किया जा रहा है अपने नेताओं को लग्जरी लाइफ देने के लिए। आपको बता दें कि अभी सरकार को बने हुए महज एक महीने से ज्यादा Punjab में नहीं हुआ है और अभी कुछ दिन पहले ही Punjab के मुख्यमंत्री Bhagwant Mann देश के प्रधानमंत्री Narendra Modi से दो साल के लिए फंड मांगने के लिए पहुंचे थे, जिसमें उन्होंने कहा था कि हमें हर साल पचास हजार करोड़ रुपए चाहिए और ये दो सालों तक लगातार हमें इतनी राशि चाहिए, जिसको लेकर arvind kejriwal ने कहा था कि हम जनता का पैसा लेने गए हैं, आज जनता के पैसे का किस तरीके से दुरुपयोग किया जा रहा है Punjab में, जिसको लेकर लगातार Aam Admi Party के इन फैसलों को लेकर लगातार विरोध अब हो रहा है लोगों का।
आपको बता दें कि ये पहला फैसला नहीं है जो Aam Admi Party की तरफ से लिया गया है। आपको बता दें कि जब 16 मार्च को Bhagwant Mann ने CM पद की शपथ ली थी, उस समय पे भी Aam Admi Party सरकार की तरफ से करोड़ों में खर्चा किया गया था, जिसको लेकर भी उस समय पे सवाल उठाए गए थे कि किस तरीके से अपने आप को Aam Admi Party कहने वाले लोग और ये सरकार अब Punjab में बन चुकी है, किस तरीके से करोड़ों का रुपया है वो इस तरीके से उड़ा रहे हैं। इसी के साथ आपको बता दें कि जहां सरकार के खर्चों को लेकर आज जनता जो है वो अपना आक्रोश दिखा रही है, खर्चे गिनवा रही है, तो वहीं दूसरी तरफ arvind kejriwal के उन तमाम झूठे वादों को लेकर आज जनता गिन रही है और बता रही है कि किस तरीके से चुनाव से पहले arvind kejriwal ने बड़े वादे किए थे। 18 साल से ऊपर की महिलाओं को एक हजार रुपए और इसके साथ ही कहा गया था कि फ्री बिजली और फ्री पानी, और आज सरकार को बने हुए महज कितने सारे दिन हो चुके हैं, पर अभी तक एक भी वादा Punjab सरकार ने पूरा नहीं किया है Punjab में। इसी के साथ आपको ये बता दें कि अपने नेताओं के लिए, अपने कैबिनेट मिनिस्टरों के लिए लग्जरी गाड़ी देने वाली Aam Admi Party की जो सरकार है वो पीसीआरटीसी की बसों को पेंट कराकर ये कह रही है कि ये नई बसें हैं, जिसको लेकर अब लगातार जमावड़ा लगा हुआ है। सोशल मीडिया पर Aam Admi Party से लगातार सवाल पूछे जा रहे हैं, क्या Aam Admi Party के पास जो पैसा है, जो सरकार के पास पैसा है, जो Punjab की सरकार के पास पैसा है, क्या वो सिर्फ अपने नेताओं के लिए है, क्या सिर्फ अपनी जेब भरने के लिए है, जो इस तरीके से पुरानी बसों पर पेंट कर कर ये सरकार की तरफ से कहा जा रहा है कि ये नई बसें हैं। यानी कि जहां एक तरफ arvind kejriwal के नए फैसले का विरोध हो रहा है Aam Admi Party की सरकार का, तो वहीं दूसरी तरफ इन चीजों को लेकर किस तरीके से arvind kejriwal की पोल खुल रही है कि पुरानी बसों पर पेंट कर कर उन्हें नई दिखाने की कोशिश की जा रही है और कहा जा रहा है कि Punjab सरकार की तरफ से नई बसें ली गई हैं, जिसको लेकर आज काफी ज्यादा खिंचाई की जा रही है Aam Admi Party सरकार की सोशल मीडिया पर। और इस पूरे मामले को लेकर BJP नेता Manjinder Singh Sirsa ने भी सवाल उठाया है, चाहे फिर वो अपने नेताओं के लिए गाड़ी लेने का सवाल हो या फिर दूसरी तरफ पुरानी बसों पर पेंट करने का मामला हो, जिसको लेकर अब Aam Admi Party पूरी तरीके से घिरी हुई है अपने उन झूठों को लेकर जो कि Aam Admi Party की तरफ से किए गए हैं। आपको बता दें कि जहां एक तरफ अपने कैबिनेट मिनिस्टर और विधायकों की गाड़ी लेने के फैसले को लेकर घिरी हुई है Punjab की सरकार और पुरानी बसों पर पेंट करने के मामला का जो खुलासा हुआ है इसको लेकर Aam Admi Party की किरकिरी हो रही है, तो वहीं तमाम ऐसी चीजें हैं जिसको लेकर आज arvind kejriwal से सवाल पूछे जा रहे हैं कि किस तरीके से arvind kejriwal Punjab को बदलने के लिए कह रहे थे और कह रहे थे कि हमने 20 दिनों में भ्रष्टाचार खत्म कर दिया है Punjab से, पर आज भ्रष्टाचार की बात करें तो किस तरीके से Aam Admi Party की जो Punjab में सरकार है वो खुद ही जनता के पैसे का किस तरीके से इस्तेमाल कर रही है, अपने नेताओं की मूलभूत सुविधाओं के लिए जनता के पैसे का इस्तेमाल किया जा रहा है, लग्जरी सुविधाएं दी जा रही हैं।
इसी के साथ आपको ये भी बता दें कि अगर हम दिल्ली के मामले की भी बात करें तो दिल्ली में भी arvind kejriwal की दूसरी बार सरकार बन चुकी है, जिसको लेकर तमाम सवाल arvind kejriwal को लेकर दिल्ली में भी उठाए जाते हैं, चाहे फिर वो मामला स्कूलों को लेकर हो, जिसमें arvind kejriwal अपने टॉप क्लास स्कूलों को लेकर बातें तो करते हुए काफी नजर आते हैं, जिसमें वो कई बार ये भी कहते हैं कि दिल्ली जैसे स्कूल पूरे देश में नहीं है, विदेशों में ऐसे स्कूल हैं। अपने स्कूलों के शिक्षा प्रणाली की तारीफ करने वाले arvind kejriwal की जहां एक तरफ दिल्ली में पोल खुल चुकी है, तो वही चीजें दिखाई दे रही हैं Punjab में कि किस तरीके से Punjab के लोगों के पैसे का गलत इस्तेमाल कर रही है Punjab सरकार। और आपको ये भी बता दें कि आज जिस तरीके से Punjab सरकार के इन नए वाहनों के खरीदने को लेकर जो यानी कि करोड़ों रुपए का जो किस तरीके से बर्बाद किया जा रहा है अपने नेताओं के लिए गाड़ी और मूलभूत सुविधाओं के लिए फॉर्च्यूनर से इनोवा को लेकर, इसके विरोध के बाद आज Punjab के मुख्यमंत्री Bhagwant Mann का भी एक बयान सामने आया है, जिसमें Bhagwant Mann ने कहा है कि हम कोई गाड़ी नहीं ले रहे हैं नेताओं के लिए और वो पुरानी गाड़ी जो पुराने विधायक और मंत्रियों की थी, हम उन्हीं गाड़ियों को वापस ले रहे हैं। यानी कि जिस तरीके से जनता का आज आक्रोश सामने आया है, उससे कहीं ना कहीं Bhagwant Mann भी अपने फैसले से बदलते हुए नजर आ रहे हैं और वो पीछे हटते हुए नजर आ रहे हैं उस बयान से, जिसमें जनता आज लगातार Punjab की सरकार को लेकर सवाल उठा रही है कि कैसे कोई सरकार, एक तरफ arvind kejriwal कहते हैं कि हम जनता का पैसा लेने गए थे, उतना पैसा Punjab के टैक्स पेयर्स का है भी नहीं, पर उसके बावजूद भी डबल से ट्रिपल पैसा जो है वो केंद्र सरकार से मांगने गए थे, उसके बावजूद भी कहते हैं कि जनता का पैसा था, हम अपना पैसा लेने गए थे और उसी पैसे का किस तरीके से दुरुपयोग अपने नेताओं के लिए किया जाता है। ये वही arvind kejriwal हैं जो कभी जन लोकपाल बिल की बात किया करते थे और ये कहते थे कि मैं अपने बच्चों की कसम खाता हूं, मैं कभी भी सरकारी सुविधाओं को नहीं लूंगा। ये वही arvind kejriwal हैं जो कि अब सरकारी मूलभूत सुविधाओं का आनंद ले रहे हैं और किस तरीके से आज वो प्रोटेक्शन में भी पुलिस को लेकर घूमते हैं और किस तरीके से बड़े वादे किए गए थे जब दिल्ली में सरकार बनी थी, और वही एग्जाम्पल नजर आता आ रहा है Punjab में कि जो Punjab में वादे किए गए थे उस पर भी पूरी तरीके से काम नहीं कर रही है Punjab सरकार। इसके साथ आपको ये भी बता दें कि जहां भारतीय जनता पार्टी और तमाम लोग Aam Admi Party के इन फैसलों का विरोध कर रहे हैं और Aam Admi Party के उन तमाम चीजों की पोल खोल रहे हैं, चाहे फिर वो पुरानी बसों पर पेंट करने को लेकर हो, दिल्ली का स्कूल का मामला हो या फिर तमाम ऐसी चीजों हो जिन पर arvind kejriwal ने झूठ बोला है, क्योंकि कलम को लेकर जिसमें और वो कलम वाली वीडियो भी अब सोशल मीडिया पर लगातार वायरल हो रही है, जिसमें arvind kejriwal ने कहा था कि मैं अपनी पहली कलम से 300 फ्री यूनिट बिजली माफ करूंगा, बिजली को माफ करूंगा, बिजली को फ्री करूंगा Punjab में। और इस पर भी लोगों का कहना है कि शायद arvind kejriwal की जो पेंसिल थी, जो कलम थी, उसकी नोक टूट चुकी है और इसीलिए arvind kejriwal कुछ लिख नहीं पा रहे हैं। बात अगर दिल्ली में भी की जाए तो दिल्ली में भी किस तरीके से फ्री के लालच में जिन लोगों ने arvind kejriwal को वोट दिया, आज उनके बिल भी हजारों में आ रहे हैं। पानी लोगों के घर पे ठीक से आ नहीं रहा, लोगों की जो समस्या है वो भी दिन प्रतिदिन दिल्ली में बढ़ती जा रही है। कोरोना के मामले की भी बात करें तो किस तरीके से arvind kejriwal ने केंद्र सरकार से बड़ी मात्रा में पैसा लिया था, पर उसके बावजूद भी वो पैसा किस तरीके से पीआर में और अपने एडवर्टीजमेंट में उड़ाया गया था, ये भी आज भली भांति जनता जानती है। और आज यही बड़ा कारण है कि Punjab में हर जो झूठ Punjab सरकार की तरफ से, arvind kejriwal की तरफ से बोला जा रहा है, उसको लेकर आज जनता लगातार सवाल उठा रही है। इसी के साथ आपको ये बता दें कि आज Punjab सरकार की तरफ से अपने नेताओं के लिए, कैबिनेट मिनिस्टर्स के लिए गाड़ी लेने की बात की गई है, फॉर्च्यूनर लग्जरी गाड़ी लेने की बात की गई है। तो इससे पहले हम Congress के बारे में भी आपको बता दें कि Punjab में Aam Admi Party से पहले Congress की जो सरकार थी वो नेता अपनी गाड़ियां खुद यूज किया करते थे, अपनी गाड़ियों से आना जाना किया करते थे। बल्कि Congress के जो नेता थे वो पूरा पैसा सरकार से भी वसूला करते थे और अपने ड्राइवरों की सैलरी भी सरकार से ही लिया करते थे, Punjab सरकार से। यानी कि Congress हो या फिर Aam Admi Party, किस तरीके से जनता के पैसे का इस्तेमाल किया जाता है, किस तरीके से सिर्फ अपनी मूलभूत सुविधाओं के लिए पैसे का इस्तेमाल किया जा रहा है, आज ये जनता भलीभांति समझ रही है और इसीलिए सरकार का जमकर विरोध Punjab में हो भी रहा है Aam Admi Party का। इस पर आपका क्या कहना है, आप हमें कमेंट करके जरूर बताइए। धन्यवाद।